पुल्मेकर विवेक अगनी होतरी ने एक बार फिर बॉलिवड फिल्मों पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि मिडल क्लास लोग इन फिल्मों से जुडाव नहीं महसुस कर पाते इसलिए आज की फिल्म में बुरी तरह फेल हो रही है विवेक का कहना है कि उन्हें फिल्म इंडस्ट्री वालों ने बायकॉट कर दिया है क्योंकि वो इंडस्ट्री के काम करने के तरीकों पर सवाल उठाते है विवेक ने कहा कि आज उनके और कंगने रानावत के अलावा कोई भी फिल्म इंडस्ट्री की कम्यों के बारे में बात नहीं करता विवेक ने कहा कि करन जोर कि स्टुरेंट आफ दे इयर जैसी फिल्मों से देश के युवा जोड़ाओं नहीं महसुस कर पाते क्योंकि रियल लाइफ में ऐसा कुछ नहीं होता विवेक अगनी होतरी हाल ही में सुधिर मिश्रा के साथ एक पॉड्कास्ट में शामिल हुए उस दोरान उनने कहा मैं मिडल फैमिली में अपनी आत्मा पाता हूँ आज जब मैं औरतों से बात करता हूँ तो वो कहती हैं कि फिल्मों में ओवर एक्स्पोजर और वल्कैरिटी जदा बढ़ गई है उन्हें से कंटेंट और फिल्मों से दिक्कत हैं वे ऐसी फिल्मों से इरिटेट हो गए हैं पाडकास्ट होस्ट कर रहे सुधिर मिश्टा ने कहा कि लोग आजकल आलसी हो गए हैं इसलिए फिल्में देखने थीटेस में नहीं जा रहे हैं इसी के साथ बने नहीं राज्रामा टीवी के साथ धन्यवाद